Hi everyone, this is Saurabh Thakur and today we are talking about Julia Kristeva. She was born in 1941, a Bulgarian French literary theorist and uh, अगर मैं इसके बारे में बात करूं तो ये यूलिया क्रिस्तेवा Poststructuralism में भी आएगी, Feminism में भी आएगी और Psychoanalytic literary theory में भी आएगी, ठीक है। लेकिन मैंने उन प्लेलिस्ट आप चेक करना जो मेरी लेक्चर सीरीज है Psychoanalytic literary theory पे भी है, Poststructuralism पे भी है और Feminism पे भी जो अभी चल रही है, सात आठ लेक्चर्स बना चुका हूँ उस पर, और उस पर ये उसी में इसको भी ऐड कर दूंगा। Feminism में यूलिया क्रिस्तेवा का इतना कंट्रीब्यूशन नहीं था, लेकिन Psychoanalytic literary theory में कंट्रीब्यूशन ज़्यादा था यूलिया क्रिस्तेवा का, ठीक है। तो Poststructuralism के पर्सपेक्टिव से भी और Psychoanalytic literary theory के पर्सपेक्टिव से भी आज हम बात करेंगे इसकी। थोड़ा सा Feminism का भी बताऊंगा, एक दो वर्क जो, जिस जो इसे फेमिनिस्ट बनाता है थोड़ा सा, क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया था कि फ्रेंच Feminism में यूलिया क्रिस्तेवा का भी नाम आता है। हेलन सिक्सू की जब मैं वीडियो बना रहा था तो उसमें मैंने बताया था कि तीन औरतें, Louise Irigaray, Julia Kristeva and Helen Cixous, और इसके साथ सिमोन द बोआ भी आती है। तो ये जो चार जो लेडीज थी ये फ्रेंच Feminism में इनका काफी बड़ा नाम है, ठीक है। तो ये नाम आपने याद रख लेने, चार नाम Feminism में, इसीलिए मैं इसको Feminism की प्लेलिस्ट में भी ऐड कर दूंगा इस वाली वीडियो को। तो यूलिया क्रिस्तेवा का अगर मैं आपको बताऊं तो ये बल्गेरियन फ्रेंच थी, जैसा कि मैंने आपको बताया, ठीक है। और इसके बारे में क्या है कि इसका जो आइडियाज थे पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट, इसके जो आइडियाज थे उसके प्रति इसकी एक साइको एनालिटिक अप्रोच थी, ठीक है। एक साइको एनालिटिक अप्रोच के साथ ये Poststructuralism को डिफाइन करती थी या फिर इस अपने आइडियाज को एक्सप्रेस करती थी, ठीक है। अब इसका एक आइडिया था सब्जेक्ट का। अब जो Poststructuralism का आइडिया है मतलब कि कंस्ट्रक्शन ऑफ सब्जेक्ट। अब सब्जेक्ट क्या है? सब्जेक्ट एक इंडिविजुअल आइडेंटिटी है, जैसे कि मैं हूं, आप हो, हम एक इंडिविजुअल आइडेंटिटी है, ठीक है। हमारे एक अप अपने एक्सपीरियंसेस है, तो हम एक सब्जेक्ट है जिसकी एक अपनी इंडिविजुअल कॉन्शियसनेस होती है, ठीक है, उसे सब्जेक्ट कहते हैं। तो कंस्ट्रक्शन ऑफ सब्जेक्ट जो है ये कहती है कि ये जो चीज है ये इन प्रोसेस होती है हमेशा, इन प्रोसेस, ठीक है, या फिर ऑन ट्रायल, कि ये हमेशा प्रोसेस में होती है, ये फिक्स नहीं होता है कभी भी, एक जो सब्जेक्ट होता है। लेकिन जो Structuralism है वो तो यही कहता है कि पर्टिकुलर स्ट्रक्चर्स होते हैं, लेकिन जिस पॉइंट पे इसने ये बात की कि वो एक इन प्रोसेस होता है, एक ऑन गोइंग प्रोसेस है सब्जेक्ट वगैरह वगैरह सब कुछ, तो इसका मतलब है she is criticising the essentialisation of structures, मतलब कि एक पर्टिकुलर स्ट्रक्चर नहीं है, ये चीज हमेशा प्रोसेस में रहेगी, ठीक है। तो इस चीज से, इस आइडिया से ये एक पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट बन जाती है, ठीक है। एक टेल क्वेल, टेल Quel Group. एक इसने जिससे शादी की थी, इसका जो पति था सोलर्स, उसका नाम था S O double L E R S, Sollers याद रखो। तो उन्होंने एक टेल क्वेल ग्रुप बनाया। टेल क्वेल ग्रुप एक हिसाब से ये अवोंगार्ड की एक मैगजीन थी, ये आपने याद रख लेना। जितने भी पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट थे या फिर डीकंस्ट्रक्शन में जो लोग आते हैं, उन सभी लोगों ने इसमें कंट्रीब्यूट किया, ठीक है। इसकी डेट मैं आपको बता देता हूँ कब से कब तक था ये, क्योंकि वैसे मैं ये बताने नहीं वाला था, लेकिन फिर भी 1960 से 1982 तक, ठीक है। ये एक मैगजीन थी 1960 से 1982 तक, टेल क्वेल ग्रुप। ये क्वेश्चन भी आ सकता है, ठीक है। उसका ये जूलिया क्रिस्तेवा भी एक पार्ट थी। इतनी सी बात हो गई। अब सीधा आएंगे इसकी टर्म्स पे। तो साइकोएनालिटिक लिटरेरी Criticism में इस पे असर रहा जैक्स Lacan का, सिगमंड Freud का, ये सारी चीज़ें हो गई। फिर जैक्स Lacan पे भी मैंने एक वीडियो बनाई है, उसको आप देखना, उसमें जो Mirror Stage है, Symbolic स्टेज है, मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया है। वो इसीलिए देखना ज़रूरी है ताकि आप ये भी समझ पाओ, ठीक है। अगर अभी आपने नहीं देखी है तो उसको देख लेना पहले, तभी यहाँ से आगे बढ़ना, ठीक है। नहीं तो आप ऐसा नहीं है इसके बाद भी देख सकते हो, ऐसी कोई कंपल्शन नहीं है, क्योंकि तब अच्छे से आपको समझ में आएगा। तो ये बात करती है दो चीज़ों की कि हमारे जो एक है इसका सेमियोटिक, दूसरा है इसका symbolic. Semiotic space and symbolic space. ध्यान रखना, सेमियोटिक Julia Kristeva क्या है और सेमियोटिक्स जिसमें यहाँ एस लग जाएगा। सेमियोटिक्स का मतलब होता है study of signs, S I G N S, science की स्टडी, उसे सेमियोटिक्स कहते हैं, जो कि फर्डिनेंड the Saussure जाना जाता है जिसके लिए, ठीक है। लेकिन फर्डिनेंड the Saussure का जो एक्सप्लेनेशन है वो अलग है, इसका जो है वो सिर्फ सेमियोटिक है, ठीक है, इसमें एस नहीं है, <clears throat> याद रखना, Semiotic space and Symbolic, ठीक है। इतना अभी ये ठीक है, ठीक है, मैं कुछ ज़्यादा ही बोलता हूँ। <clears throat> मैं अपना लेक्चर देख रहा था, उसमें देख रहा था ठीक है ठीक है ठीक है, मैं ज़्यादा ही बोलता हूँ, पर क्या करें, आदत है, आदत हो गई है, मतलब इसको सुधारना पड़ेगा। चलो, तो सेमियोटिक है। अब इसमें ये साइकोएनालिटिक लिटरेरी पर्सपेक्टिव से बात करेगी। सेमियोटिक स्टेज को ये कहती है, ये है प्री Mirror Stage, ठीक है, प्री Mirror Stage, या फिर आप इसे प्री ऑडिपल स्टेज भी कह सकते हैं। प्री ऑडिपल, Oedipus Complex में मैं सम-, समझा चुका हूँ क्या चीज़ होती है। Oedipus Complex होता है जब एक, अ, मान लो मैं लड़का हूँ और मेरे अपोजिट सेक्स के लिए, मतलब कि मेरी मदर के लिए कुछ सेक्सुअल डिजायर्स है, और जो सेम सेक्स है यानी कि मेरे फादर, उनके लिए मेरे को थोड़े से हेट है मेरे अंदर, उनसे थोड़ी जेलस करता हूँ, ठीक है। तो एक लड़के की अपनी माँ के लिए, और इसका अपोजिट है इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स, जो कार्ल गस्टेव यूंग की टर्म है, वो है लड़की की पापा के लिए। तो प्री ऑडिपल स्टेज ये कहता है कि उस ऑडिपल से जो पहले जो स्टेज होती है, और Mirror Stage, Mirror Stage क्या होता है, छह महीने का बच्चा जब हो जाता है वो शीशे में खुद को देखता है, लिटरली या फिर आप सिंबॉलिकली कह सकते हो, तो वो देखता है कि मुझ में और दुनिया में क्या फर्क है, उसे पता लगता है, ठीक है। उसको वो अपनी रिकॉग्निशन, रिकॉग्निशन करता है, सेल्फ आइडेंटिटी का उसे पता चलता है, ठीक है। तो ये Mirror Stage जो होती है वो छह महीने पर आती है, छह महीने जब पूरे हो जाते हैं उसके बाद आती है। लेकिन जो सेमियोटिक स्टेज है, Julia Kristeva कह रही है जीरो टू सिक्स मंथ्स, ठीक है।
ज़ीरो टू सिक्स मंथ्स का जो टाइम है उसे ये सिमियोटिक स्टेज कहती है। इसमें क्या है कि प्री Mirror Stage है ये। इसमें क्या है कि अपनी माँ के साथ उसका बॉन्ड है, मतलब कि जीरो से छः महीने के बीच बच्चा एक माँ का ही हिस्सा है, बच्चे की कोई अपनी आइडेंटिटी नहीं है। लेकिन जिस पॉइंट पे बच्चा शीशे में खुद को देखता है उसे पता लगता है कि उसमें और दूसरे लोगों में, मतलब कि सोसाइटी में एक अंतर है। There is a difference between self and the other. Self और अदर का जो कंसेप्ट है, जब उसे वो पता चलता है तो वो कहां एंटर करता है? Symbolic स्टेज में। Symbolic स्टेज जैक्स लका में भी मैंने बताया, Symbolic स्टेज में आ जाएगी आपकी लैंग्वेज, कल्चर आ जाएगा, रिलीजन आ जाएगा, रीजन आ जाएगा, मेनली लैंग्वेज है ना, और आपकी नेशनैलिटी आ जाएगी। Symbolic स्टेज का मतलब है कि आप किस सोसाइटी में पैदा हुए हो, क्या सिंबल्स है आपके, क्या रीति रिवाज है जहां पर आप पैदा हुए, आप कौन सी कम्युनिटी में पैदा हो, कौन से देश में पैदा हो, कौन से कल्चर में, क्या आपकी लैंग्वेज है, क्या आपका रिलीजन है, नेशनैलिटी है। ये सारी चीजों का बच्चे को कब पता चलता है? जब वो इस सिमियोटिक स्टेज से बाहर निकलता है। मतलब कि जो खुद को आईने में देखता है, सेल्फ और अदर में उसको महसूस होता है फर्क, तब वो Symbolic स्टेज में जाता है। ठीक है, तो ये यही बात कहती है कि इस स्टेज से इस स्टेज में जाने का जो प्रोसेस है उस प्रोसेस को कहते हैं abjection. A B J E C T I O N. Abjection भी Julia Kristeva की टर्म है, याद रखना। इसने एक वर्क भी लिखा है, उसका मैं आपको बताऊंगा, पावर्स ऑफ हॉरर उसका टाइटल है, उसमें इसने Abjection की बात की है। तो Abjection का सिंपल सा मतलब होता है the state of being cast off, मतलब कि कोई ऐसी चीज जो डिस्टर्ब करती है एक कल्चरल आइडेंटिटी को, एक कन्वेंशनल आइडेंटिटी को, एक कन्वेंशनल आइडेंटिटी जो कि मेरी कल्चर में है, उसे जब कोई चीज डिस्टर्ब करती है उसे Abjection कहते हैं। तो जब ये जो बच्चा है ये सिमियोटिक एज से Symbolic स्टेज में जा रहा है, जब ये बड़ा हो रहा है, इसमें इसको खुद में और सोसाइटी में जो फर्क नजर आता है, इसको पता लगता है मेरे क्या रोल्स है सोसाइटी में, क्या Symbolic ऑर्डर है जो मुझे फॉलो करना पड़ेगा, उस स्टेज को, उस प्रोसेस को Abjection कहा है Julia Kristeva ने। ठीक है, ये याद रखना है आपने। तो इसमें इतना टफ वाला कुछ नहीं है, प्री Mirror Stage है सिमियोटिक, ठीक है, उसके बाद ये Symbolic में आ गया, Symbolic लैंग्वेज कल्चर वगैरह उसको पता लगता है कि मेरा सोसाइटी में क्या रोल है। मतलब कि यहां पर सिमियोटिक स्टेज में बच्चा सिर्फ मदर को जानता है और मदर से उसका रिलेशनशिप जानता है, उससे ज्यादा वो कुछ नहीं जानता है। अब इसमें एक चीज और है कि जैक्स Lacan से थोड़ी सी अलग बात करती है Julia Kristeva. ये कहती है कि ये चीज भी प्रोसेस में रहती है, ऐसा नहीं है कि बच्चा सिमियोटिक स्टेज से Symbolic में चला गया तो वो सिमियोटिक में वापस नहीं आएगा, ऐसा नहीं है। क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि एक जो लड़की है वो हमेशा कोशिश करती है कि मुझे अपनी माँ की तरह बनना है। एक लड़का भी शायद कई बार इतनी ऐसी कोशिश, कई बार क्या लड़के भी कोशिश करते हैं कि मुझे अपने बाप जैसा बनना है। अगर मैं अपनी बात करूँ तो मैं भी सोचता हूँ कि मुझे भी अपने पापा की तरह मेहनती बनना है, बहुत बड़ा काम करना है, बहुत पैसा और नाम कमाना है, इज्जत कमानी है, ठीक है। उसी तरह लड़की भी सोचती है कि मैंने भी अपनी मम्मी की तरह बहुत अच्छा बनना है, अच्छा जो भी मम्मी का नेचर है अच्छा है तो मुझे अच्छा बनना है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि जब लड़की Symbolic स्टेज में है या लड़का Symbolic स्टेज में है तो वो बीच में इधर उधर जाते रहते हैं, ठीक है, यहां से इधर, कभी यहां से इधर, कभी यहां से इधर। तो Julia Kristeva कहती है कि जरूरी नहीं है कि Semiotic स्टेज खत्म हो जाती है, इसमें ऑसिलेशन चला रहता है, है ना, एक यहां से इधर से उधर चलता रहता है। तो ये थोड़ी सी, ये थोड़ी सी डिफरेंट बात करती है इस कंसेप्ट, इस कंटेक्स्ट में, ठीक है, समझ जाओ अब। सिमियोटिक Symbolic आप समझ गए, Abjection भी समझ गए, ये तीन चीजें हैं जो इंपॉर्टेंट है। अभी इसकी दो टर्म्स और है, Intertextuality है जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और ये मार्कर पता नहीं कैसा आया, मिटता ही नहीं है। निशान, लोगों के निशान हमारी जिंदगी में रह जाते हैं। ये बात तो मैंने पिछले लेक्चर में भी की थी, वैसे ही इस मार्कर का निशान है जो रह गया। शुक्र है मुझे कुछ याद है कि मैंने पिछले लेक्चर में क्या बोला है, वरना रहता नहीं है इतना याद। चलो तो अब बात करते हैं कोरा की, C H O R A. Chora एक टर्म है जो प्लेटो ने बोली थी, लेकिन प्लेटो का कुछ कंसेप्ट अलग था। अब ये Julia Kristeva ने अडॉप्ट की है प्लेटो से, कोरा। अब कोरा में क्या बात है, कोरा तो सिंपल सा है, वूम, जो माता जी का वूम है उसे आप कोरा कह सकते हो। इसमें क्या है कि रिलेशनशिप है, रिलेशनशिप है किसका, मदर का चाइल्ड से, ठीक है, relationship between mother and child. कई बार इसे रेफर किया गया है, इसको यूट्रस की रेफरेंस में भी यूज किया गया है इसे, कि जो कोरा है वो यूट्रस है, मतलब कि आप मम्मी की जब कोख में होते हो, आपका जब बिल्कुल रिलेशनशिप मम्मी से होता है तो उसे कोरा कहा है Julia Kristeva ने, ठीक है। अब आप समझ रहे हो, अगर आप ध्यान से सुन रहे हो लेक्चर को तो आपको लग रहा होगा कि अब इसमें फर्क क्या है सिमियोटिक और कोरा में। फर्क कुछ नहीं है, आप ये समझ सकते हो कि सिमियोटिक और कोरा लगभग एक ही चीज है, लगभग, है ना, क्योंकि सिमियोटिक में भी वही चीज है कि जब आप मम्मी से बहुत ज्यादा कनेक्टेड हो, मम्मी के पेट में हो या फिर मम्मी का दूध पी रहे हो आप छह महीने तक, तब आप मम्मी से कनेक्टेड हो, आपका बाहरी दुनिया से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। लेकिन जब आप यहाँ से बाहर निकलते हो तो आपकी Symbolic स्टेज शुरू हो जाती है, ठीक है। उसका रियल स्टेज भी है, वो, वो जैक्स Lacan की जो वीडियो है उसमें आपने देखना है मेरे लेक्चर में। तो कोरा, बस आपने इतना याद रखना है कि Julia Kristeva का कंसेप्ट है कोरा, जो कि इसने प्लेटो से अडॉप्ट किया है, ठीक है। हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट है। कोरा का थोड़ा सा मतलब क्या है, ज्यादा डेप्थ में हमने जाना नहीं है। वैसे तो मैं आपको कंपैरेटिवली बोलूँ तो काफी डेप्थ में लेकर जाता हूं, इतना आपको शायद ही कहीं मिलेगा, मिलेगा तो मिलेगा अगर आप पढ़ोगे, अगर आप जाओगे इंटरनेट पे जाओगे, विकिपीडिया पे पढ़ोगे तो आपको इससे भी ज़्यादा डेप्थ मिलेगी। कई बार नेट में क्वेश्चन आ जाते हैं डेप्थ में भी, वैसे तो बेसिक ही आएगा Julia Kristeva, ज़्यादा ज़्यादा कोरा पूछ लेंगे वो किसकी टर्म है, है ना। हो सकता है थोड़ा डेप्थ में भी पूछ ले, थोड़ा तो आपको पता होना ही चाहिए। अब आते हैं अपनी मोस्ट इंपॉर्टेंट टर्म पे, इंटरटेक्चुअलिटी। देखो इंटरटेक्चुअलिटी जैसा कि नाम से ही लग रहा है, टेक्स्ट का आपस में इंटरकनेक्शन, एक ऐसा टेक्स्ट जो टेक्स्ट के मीनिंग को शेप करता है। मान लो मैंने एक बुक लिखी, मैंने उसमें बहुत सारे अलग-अलग लैंग्वेजेस ले ली, बहुत सारे मैंने अल्यूजन्स ले लिए। आप वेस्टलैंड की बात करें तो उसमें भी बहुत सारे अल्यूजन्स है, ठीक है। इसमें आएगा आपका कैल्क, इसमें आपका अल्यूजन, कैल्क, ट्रांसलेशन, ठीक है, ट्रांसलेशन हो गया। प्लेजरिज्म, प्लेजरिज्म आप सभी को पता है क्या होता है। इसमें पास्टीश आ जाएगा, P A S T I C H E, इसमें पैरोडी भी आ जाएगा, इसमें कोटेशन भी आ जाएगा। अब क्या है कि इंटरटेक्चुअलिटी है जब एक राइटर कुछ लिखता है और उसमें इन सारी चीजों का वो यूज करता है। एक हिसाब से ये स्ट्रेटेजी है, एक टेक्निक है लिखने की, ठीक है। तो जो Julia Kristeva है उसने इसे डिफाइन किया है कि इससे क्या होता है कि एक टेक्स्ट का दूसरे टेक्स्ट से क्या रिलेशन है। हो सकता है वो सिमिलर टेक्स्ट भी हो, हो सकता है वो एक अलग तरह का टेक्स्ट भी हो, लेकिन आपने फिर भी उसकी अल्यूजन ले ली है। अब अल्यूजन क्या है? अल्यूजन है जब आप कोई ऐसी चीज यूज करते हो जिससे किसी और चीज के होने का आभास होता है हमें, ठीक है। मान लो शांति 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 मैं यूज करता हूं तो आपको आभास हो रहा है कि ये शायद गीता से लिया गया है, तो ये अल्यूजन है गीता को, जैसा कि वेस्टलैंड में भी है, ठीक है। तो वो होता है अल्यूजन। कैल्क क्या होता है? कैल्क होता है, वैसे ट्रांसलेशन होती है, लेकिन कैल्क होता है कि जब आप किसी लैंग्वेज से, किसी लैंग्वेज से कोई वर्ड या फ्रेज आप बोरो करते हो लेकिन उसे आप ट्रांसलेट कर देते हो उसका वो एक, एक नया मीनिंग देने के लिए। बोरो कहीं से किया है आपने लेकिन उसको थोड़ा सा आप रीडिफाइन कर देते हो, उसको ट्रांसलेट करते हो अपने हिसाब से, ठीक है। ट्रांसलेशन तो सिंपल आपको पता ही है, कहीं से आपने कोई चीज उठाई उसको ट्रांसलेट करके आपने लिख दिया, वो ट्रांसलेट हो गया, सिंपल सा बेसिक चीज है ये। प्लेजरिज्म होता है कि जब आप किसी के आइडिया को, किसी का भी कोई कोटेशन है उसको एज it is उतार देते हो ये बोल के कि ये हमारा आइडिया है, उसे प्लेजरिज्म कहते हैं। एक ये गलती है ना। पास्टीश क्या है? पास्टीश होता है जब आप किसी के वर्क को इमिटेट कर रहे हो, लेकिन आप बोलोगे कि पैरोडी भी यही होता है, लेकिन इसमें फर्क यह है कि पास्टीश में you celebrate, एंड पैरोडी में you mock, ठीक है। पैरोडी में आप मजाक उड़ाते हो और पास्टीश में आप उसको सेलिब्रेट करते हो, मतलब उसकी तारीफ कर रहे हो आप एक हिसाब से, ठीक है। जब आप किसी चीज को इमिटेट कर रहे हो, कॉपी कर रहे हो, किसी के वर्क ऑफ आर्ट भी हो सकता है, लिटरेचर भी हो सकता है, म्यूजिक भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो पास्टीश सेलिब्रेट करता है, पैरोडी में भी आप कॉपी करते हो, इमिटेट करते हो, लेकिन वो मॉक, मॉकिंग तरीके से, ठीक है, आप उसका मजाक उड़ा रहे हो लुडिक्रस वे में, तो फनी वे में, ठीक है, ह्यूमरस वे में। तो अब यहाँ देखो थोड़ी लिटरेरी टर्म्स भी कवर हो गई हमारी, है ना। तो कोटेशन तो आपको पता ही है, अगर आप कोटेशन कहीं से उठा रहे हो, एज इट इज किसी की लाइन उठा रहे हो, तो ये सारी चीजें पाई जाती है इंटरटेक्चुअलिटी में। अब यहां से क्या है कि Julia Kristeva जब स्टूडेंट थी तो इसने मिखाइल बाख्तिन की भी कुछ बुक्स पढ़ी, तो उसका डायलॉजिज्म है, हेट्रोग्लोसिया है, जो कि मैं पढ़ा चुका हूँ, मिखाइल बाख्तिन पे भी मैं वीडियो बना चुका हूँ, वो भी देख लेना, रशियन फॉर्मलिज्म में आपको मिलेगी। तो मिखाइल बाख्तिन जो है वो भी हेट्रोग्लोसिया की बात करता है। हेट्रोग्लोसिया का भी यही मतलब है कि जब एक से ज्यादा साउंड हो, एक से ज्यादा स्पीचेस हो, एक से ज्यादा लैंग्वेजेस हो अलग अलग तरह की, ठीक है, उसे हेट्रोग्लोसिया कहते हैं। तो हेट्रोग्लोसिया और इंटरटेक्चुअलिटी लगभग सेम चीज है, ठीक है। अब इसमें मैं आपको थोड़ा सा और अगर मैं गहराई में लेकर जाऊं, गहराई में उतरूं, अब शायर हूं ना, गहराई में तो लेकर ही जाऊंगा आपको कि तेरी फिक्र में, तेरी फिक्र में मुंतजिर जागते रहे हम, ना जाने तुझे नींद कैसे आ गई। हाय हाय हाय। वैसे मैंने एक शेर लिखा है कल, उसकी ये लास्ट लाइन से दो, तो अगर आप चाहते हो मैं पूरा सुनाऊं तो टाइम लग जाएगा, रहने दो। इंटरटेक्चुअलिटी, अब इंटरटेक्चुअलिटी के दो टाइप्स हैं। सबसे पहला है रेफरेंशियल, दूसरा है टिपोलॉजिकल। थोड़ा गहराई में लेकर जा रहा हूं आपको, है ना, ताकि आप और निखर पाओ। अब रेफरेंशियल इंटरटेक्चुअलिटी क्या होती है, जिसमें कि आप कोई फ्रेगमेंट उठाते हो, मतलब कि कोई आपने कोटेशन उठा दी या फिर कुछ इस तरह से एक हिस्सा उठाया, ठीक है। लेकिन टिपोलॉजिकल इंटरटेक्चुअलिटी क्या होती है, जिसमें आप एक पैटर्न उठाते हो, पूरा पैटर्न या स्ट्रक्चर, ठीक है, पैटर्न या स्ट्रक्चर किसी टेक्स्ट का आपने बोरो किया है, उसे टिपोलॉजिकल इंटरटेक्चुअलिटी कहेंगे। और रेफरेंशियल इंटरटेक्चुअलिटी होगी जिसमें आप कोई फ्रेगमेंट, कोई एक टुकड़ा उठा रहे हो, ठीक है, उसे इंटरटेक्चुअलिटी कहेंगे, ठीक है। तो मैं समझता हूं कि आप इंटरटेक्चुअलिटी समझ ही गए होंगे भाई, इससे ज्यादा तो मैं आपको समझा नहीं सकता एक वीडियो में। वैसे मैंने कोशिश की है कि आप समझ ही गए होंगे। चलो कोई बात नहीं, अगर आप सच में इतना मजा ले रहे हो ना इस लेक्चर का, आपको अगर सच में ये लेक्चर इतना अच्छा लग रहा है तो लास्ट में आपको शायरी सुना के जाऊंगा, कोई बात नहीं। तो जो लास्ट तक रहेंगे वो शायरी सुन के जाएंगे, अभी क्यों टाइम वेस्ट करूँ मैं। कई लोग ऐसे हैं कि जिनका बहुत ऐसा लगे नहीं नहीं हमें तो बस पढ़ना है, तू फालतू की बात ना कर। चलो तो अब मैं आपको सीधा वर्क्स पे लेकर चलता हूँ। वर्क्स शुरू करते हैं, चार पाँच छह वर्क्स बताऊंगा आपको, इसके ध्यान से उनको आपने रट लेना है। पावर्स ऑफ हॉरर जो मैंने आपको डिस्कस भी किया था, पावर्स ऑफ हॉरर, इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो लास्ट में, साथ में कॉपी पे लिख भी सकते हो। एन एस ए, वैसे तो इसने लगभग तीस बुक्स लिखी है, लेकिन आपको सिलेक्टेड बता रहा हूँ। ऑन Abjection जो मुझे लगता है कि इंपॉर्टेंट है।
ये है 1980 में, ठीक है। Powers of horror and essay on abjection. एक डिजायर इन लैंग्वेज, ये भी इसकी इंपॉर्टेंट बुक है, डिजायर इन लैंग्वेज 1969, ठीक है जी। New melodies of the soul, new melodies of the soul, of the soul. अब इस बुक के बारे में खास बात क्या है कि ये Feminism की बात करेगी, ठीक है। वैसे Feminism का मुझे इसका कुछ खास मिला नहीं इतना, कोई इसका कोई टर्म, कंसेप्ट, आइडियाज कुछ खास मिले नहीं। तो new melodies of the soul इतना जरूर मिला है कि इसमें इसने थोड़ा Feminism के बारे में बात की है, ठीक है। अब देखो, मैं ये समझता हूं कि जरूरी नहीं है कि हर एक वुमन जो है वो फेमिनिस्ट हो, और ये भी जरूरी नहीं कि कोई मर्द फेमिनिस्ट ना हो। तो मैं तो ये समझता हूं कि मैक्सिमम विमेन जो है वो कहीं ना कहीं उनका पर्सपेक्टिव फेमिनिस्टिक होता ही है, है ना, कहीं ना कहीं, सभी का नहीं कह रहा हूं मैं। तो इसीलिए अब Julia Kristeva ने अगर बातें की है तो Feminism का कहीं ना कहीं तो टच आएगा ही आएगा। तो ये जो टच आया है ये नोटिसेबल है। Revolution in poetic language, revolution in poetic language, revolution in poetic language 1974, ठीक है जी। Marriage as a fine art, अब आप लोगों को क्या लगता है, मैरिज अच्छी चीज है या बुरी चीज है? Marriage as a fine art, as a fine art. अब ये तो मैरिज वाले ही जाने भाई, अच्छी चीज़ है कि नहीं है, कमेंट में बताना भाई मैरिज अच्छी चीज़ है कि नहीं है, तो मैं भी सोचूंगा शादी करनी है कि नहीं करनी है। <laughs> अब क्या है ना, राइटर्स की प्रॉब्लम यही है, कहीं जाएंगे तो उसके बारे में लिख देते हैं। अब एक बार चाइना चलेगी तो इसने चाइना के बारे में लिख दिया, अबाउट चाइनीज, लिखा भी विमेन के बारे में, मर्दों के बारे में भी नहीं लिखा, बेचारे मर्द। अबाउट चाइनीज विमेन 1974, ठीक है। Passions of our time, passions, इसका अगर आप कवर देखो ना इस बुक का तो बड़ा इंटरेस्टिंग सा है। छः सात लोग बिल्कुल एक दूसरे को हग करके सोए, जैसे कि मान लो मेरे कमरे में पाँच छः दोस्त आ गए और सिर्फ दो बेड है मेरे पास, वैसे सोते हैं ना जैसे वैसे, मतलब मतलब काफ़ी क्रिएटिव सा लगा मुझे, यूनिक साइज का cover. Passions of our time, of our time बहुत ही रिसेंट है, 2018 में, ठीक है। नेशंस विदाउट नेशनलिज्म, कहाँ लिखूं, यहां लिखता हूं टॉप में, है ना, नेशंस विदाउट नेशनलिज्म, ये आया है 93 में। एक लास्ट बुक आपको बता रहा हूं, ब्लैक सन। ये लास्ट में मैं गलती हो गई, वैसे स्टार्टिंग में बताना चाहिए था, थोड़ा इंपॉर्टेंट है ये, है ना, इसको आप स्टार्टिंग रख सकते हो। ब्लैक सन, ये थोड़ी इंपॉर्टेंट बुक है। अब इसका भाई आप स्क्रीनशॉट लेना चाहो स्क्रीनशॉट ले लो, लिखना चाहो लिख लो, लेकिन मैं समझता हूं कि इतने वर्क्स तो याद कर ही लेना यार, ठीक है। अच्छा, तो अब मैंने आपको सब कुछ ही बता दिया है। अब मैं, अगर आप चाहते हो तो मैं आपको शायरी सुना के भेजता हूँ। अब आप क्लास छोड़ भी सकते हो अगर आपको टाइम नहीं है। बाकी जिन्होंने शायरी सुननी है सुनो कि दीपक को जलता छोड़ आए तुम, न जाने आतिश में सर्द महरी कैसे आ गई। दीपक को जलता छोड़ आए तुम, न जाने आतिश, आतिश बोले तो आग, सर्द महरी बोले तो ठंडक, न जाने आतिश में सर्द महरी कैसे आ गई। इज्तिरार सा खफा कर चले गए तुम। इज्तिरार होता है हेल्पलेस। इज्तिरार सा खफा कर चले गए तुम, न जाने कुर्बत में मुकाबिले वसल कैसे आ गई। कुर्बत होता है क्लोजनेस, मुकाबिल होता है अपोजिट, वसल होता है पैशन, या फिर जब दो प्रेमी प्रेमिका का मिलन होता है। इज्तिरार सा खफा कर चले गए तुम, ना जाने कुर्बत में मुकाबिले वसल कैसे आ गई। तुम्हारी फिक्र में मुंतजिर जागते रहे हम, ना जाने तुम्हें नींद कैसे आ गई, ना जाने तुम्हें नींद कैसे आ गई, पता नहीं कैसे आ गई। चलो नींद आई गई तो कोई बात नहीं, हमने हमें नींद नहीं लानी है, हमें तो पढ़ना है ना, हमें तो नेट निकालना है, जेआरएफ निकालना है, पीएचडी करनी है और एक अच्छा टीचर बनना है, ठीक है। और हमें इस देश में सेवाएं देनी है और एजुकेशन सिस्टम को ऊपर लेके आना है, ठीक है जी। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। तब तक के लिए खुश रहिए, आबाद रहिए, किसी की जान तो किसी की फरियाद रहिए। लेकिन मैं देख लूँ कि कुछ छूटा ना हो, कोई बात नहीं, जितना हो गया बहुत है, है ना, इतना ही है, ठीक है। Bye, enjoy your life, bye.